नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल the active Tarun में। मैं हूं आपका दोस्त तरुण और स्वागत करता हूं आज की एक और म्यूचुअल फंड रिव्यू की वीडियो में। आज मैं आपके लिए लेके आया हूं हमारा SBI mutual fund house की तरफ से आने वाला SBI innovative opportunity fund का बिल्कुल लेटेस्ट रिव्यू। ज्यादा डिमांड है, वीडियो लानी पड़ती है, एक महीने के अंदर कई बार दो बार भी लानी पड़ती है भाई, जैसे रिक्वायरमेंट वैसे रिव्यू। तो सबसे पहली बात, SBI innovative opportunity fund जो है ये एक थीम बेस्ड फंड है जो कि रिसेंटली अभी दो तीन महीने पहले लॉन्च हुआ था। लोगों ने बढ़ चढ़ के इसके अंदर इन्वेस्टमेंट भी करी है और काफी अच्छा खासा पैसा भी इसमें लगाया है। लेकिन पहले तो हुआ क्या, इसने फंड ने अच्छे खासे रिटर्न भी दिए। उसके बाद जब मार्केट जब गिरी तो इसने गिरना स्टार्ट कर। अब गिरने की इसकी सबसे बड़ी जो वजह है उसके ऊपर भी बात करूंगा, साथ में कैसे ये बढ़ेगा और कितना बढ़ेगा उसके ऊपर भी मैं स्पेशली बात करने वाला हूं दोस्तों। तो वीडियो के अंदर एंड तक बने रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। स्किप करेंगे तो कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन छूट जाएगी। और बाकी स्वागत है मेरे चैनल the active Tarun में, मैं हूं आपका दोस्त तरुण और स्वागत है आज की एक और वीडियो। शुरू करते हैं। देखिए, फंड का नाम है हमारा SBI innovative opportunity fund direct growth. Regular plan का भी आप समझ लीजिए सेम टू सेम ही रिव्यू है, बस जो रिटर्न्स होंगे ना उनमें थोड़ा दो परसेंट के आसपास का फर्क होगा, वो भी लॉन्ग टर्म में। अभी तो लगभग लगभग बराबर ही चल रहे हैं, क्योंकि अभी लॉन्च हुए हुए ज़्यादा समय नहीं हुआ है। इसकी जो लॉन्चिंग डेट है वो है बीस अगस्त दो हज़ार चौबीस, तो अगस्त सितंबर अक्टूबर आप मोटा मोटा मान लो इसको तीन महीने के आसपास ही हुआ, ज़्यादा समय इसको हुआ नहीं। तो इस तरीके से अगर हम देखें तो अभी दस रुपये पे अलॉट हुआ था, जितनों ने भी जिन्होंने भी अलॉटमेंट के लिए अप्लाई किया था एन ऑफ पीरियड में, दस रुपये पे उनको अलॉट हुआ था ये, और बहुत सारे लोगों को अलॉट नहीं भी हुआ था। उसके बाद कुछ लोगों ने दस रुपये से ऊपर में भी खरीदा था, लेकिन बहुत ज़्यादा ऊपर ही गया नहीं था। तो अब जो इसका प्राइस चल रहा है, एनएवी जो चल रहा है वो चल रहा है नौ रुपये बयालीस। अब जो सबसे बड़ा क्वेश्चन जो आ रहा है वो ये भाई पूछ रहे हैं कि भाई एनएवी क्या और डाउन जाएगा? तो देखिए, थोड़ा बहुत एनएवी अभी डाउन जा सकता है। मार्केट आज ऊपर है तो आज का जो एनएवी है वो ऊपर, कल अगर आप देखेंगे इस वीडियो को तो इसका जो एनएवी आपको बढ़ा हुआ दिखेगा। तो लेकिन अभी मार्केट के अंदर फ्लक्चुएशन चलती रहेगी, डाउन ऊपर नीचे ऊपर नीचे प्राइस चलता रहेगा। अभी मार्केट स्टेबल जब होगी उसके बाद कांस्टेंट बढ़ना स्टार्ट होगा, ठीक है ना। तो अभी आप टेंशनबाजी मत लीजिएगा इतना। जब से लॉन्च हुआ है पिछले तीन महीने में ये पाँच पॉइंट अठहत्तर परसेंट पौने छह परसेंट माइनस में चल, पहले पॉजिटिव में चल रहा था और अब ये थोड़ा सा नेगेटिव में चल रहा है। तो नेगेटिव साइड में ऐसा कुछ नहीं है कि भाई फंड सुरक्षित है। ये क्यों सुरक्षित है वो भी बताऊं। थ्री स्टार की रैंकिंग इसको दी गई है इंडिपेंडेंट वेबसाइट्स ने, और किसी भी बड़ी वेबसाइट है उन्होंने अब इसको रैंकिंग नहीं दी है, क्योंकि भाई अभी ये नया है, न्यू है, इसलिए इसको किसी भी नई वेबसाइट जो क्रिसिल जैसी रैंक जो वेबसाइट है उन्होंने इसको रैंकिंग नहीं दी, एजेंसी है, रैंकिंग नहीं दी गई है। तीन साल का अभी कोई भी डाटा अवेलेबल नहीं होगा, तीन साल के बाद ही आएगा, ऑब्वियसली बात है। अब बात करते हैं इसके बेंचमार्क की। बेंचमार्क है इसका निफ्टी फाइव हंड्रेड, और यहीं पर सारा राज छुपा है फंड क्यों सुरक्षित है और क्यों आपके लिए ठीक भी है। देखिए, सबसे पहली बात, ये जो फंड है ना, ये एक थीम थीमेटिक फंड है, थीमेटिक फंड है। वैसे लिखा हुआ समझ में नहीं आ रहा होगा क्योंकि जो पेन है इसकी शाही खत्म हो रही है, माफी चाहता हूँ। ये एक थीमेटिक फंड है। तो होता ये है कि जितने भी मार्केट एक्सपर्ट होते हैं वो सेक्टर बेस्ड फंड में और थीमेटिक फंड में लोगों को कहते हैं कि भैया आप इन्वेस्ट करने से पहले सोचें ये थोड़े से रिस्की होते हैं। तो ये एक थीमेटिक फंड है, लेकिन अगर आप इसका देखेंगे थीम जो देखेंगे, इसकी थीम कैसे है, देखिए एक तो निफ्टी 500 के अंदर इन्वेस्ट, तो 500 जो कंपनीज हैं उनके अंदर इन्वेस्टमेंट है इसके अंदर। तो जो फंड मैनेजर है उसके पास पूरी आज़ादी है कि 500 कंपनीज में से वो कोई सी भी कंपनी चूज कर सकता है, भले स्मॉल कैप हो, भले मिड कैप हो, भले ही वो लार्ज कैप। अगर जो इस फंड की थीम है उस थीम के अंदर वो कंपनी सेट बैठ रही है तो भैया वो इसको चूज कर सकता है। थीम क्या है? ज्यादा से ज्यादा रिटर्न्स, क्लियर है, सेफ्टी, प्योरिटी और रिटर्न्स। तो इसके अंदर अगर आप इसके जब Portfolio में जाएंगे तो करीबन करीबन आठ तो इसके वो हैं सेक्टर्स हैं जिनके अंदर इन्वेस्टमेंट, और आठ सेक्टर्स में अलग अलग कंपनीज है। देखिए कोई भी थीम बेस्ड फंड या सेक्टर फंड तब रिस्की होता है बहुत ज्यादा जब उसका इन्वेस्टमेंट सिर्फ एक सेक्टर में हो या दो सेक्टर, और इसका तो इन्वेस्टमेंट आठ से नौ सेक्टर। तो आप सोचो कि भाई अगर मार्केट किसी सेक्टर के अंदर नुकसान होता भी है, मान लो ऑटो सेक्टर डाउन है या एनर्जी सेक्टर डाउन है, तो दो सेक्टर डाउन भी है तो भी इसके बाद छह सात सेक्टर हैं जो कि इसको बढ़त लेके जाए, थोड़ी थोड़ी अमाउंट सबके अंदर इन्वेस्ट है। तो ऐसा सेक्टर बेस अगर डाउन होता भी है तो इसके ऊपर एज एच कोई फर्क नहीं पड़ना। इसके ऊपर फर्क कब पड़ेगा? जब पूरी की पूरी मार्केट डाउन होगी, जैसे कि अभी पोजीशन चल रही है, सारी मार्केट डाउन होगी तो ये अपने आप डाउन आएगा, जब मार्केट बढ़ेगी तो ये अपने आप बढ़ेगा। तो इस तरीके से कुछ भी इसके अंदर ऐसी रिस्क वाली बात नहीं है। इसकी जो खूबियां हैं वो बिल्कुल ऐसी हैं जैसे एक मल्टी कैप फंड की होती है, सेम टू सेम वैसी कैट वैसी ही इसकी खूबी है। दूसरी बात, ये कोई इंडेक्स फंड तो है नहीं, इसको ऑपरेट करने वाले हैं फंड मैनेजर हैं, और फंड मैनेजर आपको पता ही बहुत ही एक्सपीरियंस्ड होते हैं। एसबीआई के जितने भी फंड मैनेजर हैं बहुत ही एक्सपीरियंस्ड और बहुत ही ज्यादा अच्छे, आप समझ लीजिए क्वालिफाइड फंड मैनेजर्स हैं जो कि रिटर्न्स बहुत अच्छे निकाल कर देते हैं। दूसरी बात, एक्सपेंस रेशियो इसका बहुत ही कम है, 0.56% का इसका एक्सपेंस रेशियो है, आधा परसेंट के आसपास है। तो आपके जो रिटर्न्स ये देगा उसके अंदर कोई बहुत ज़्यादा कटौती भी नहीं होने वाली कि भाई आपको रिटर्न्स बहुत ज़्यादा कम मिले, ऐसा भी कुछ नहीं है, ठीक है। तो इस वजह से फंड पूरी तरह सुरक्षित है और किसी तरीके की टेंशन वाली बात है नहीं। अब इसका Portfolio भी ठीक ठाक है। अब Portfolio से याद आया, जितने भी मेरे भाई मार्केट के अंदर नए बने हुए हैं, नए आए हैं, हर हर साल सत्तर अस्सी लाख नए इन्वेस्टर्स आते हैं और बहुत सारे ऐसे होते हैं जो पुराने होते हैं लेकिन इन्वेस्ट नहीं करते। तो अगर आप इन्वेस्टमेंट की प्लानिंग कर रहे हैं, एक अच्छा खासा Portfolio बनवाना चाहते हैं दस से बीस करोड़ तक का, भाई एक करोड़ से लेकर बीस करोड़ तक का, दस करोड़ तक का, मिनिमम पाँच साल के लिए, मिनिमम पाँच साल के लिए या बीस साल के लिए, पंद्रह साल के लिए, तो आप अपना Portfolio बनवा सकते हैं। अगर आपके पास ऑलरेडी एक Portfolio है तो आप उसको रिव्यू भी करवा सकते हैं। अपना Portfolio कब रिव्यू करवाइएगा? जब आपके पास बहुत सारी स्कीम्स हो तो उनको रिव्यू जरूर करा लीजिएगा। आपके पास चार पाँच छह स्कीम्स हैं और वो अच्छा परफॉर्म कर रही है तो रिव्यू कराने की कोई जरूरत। और वैसे भी आपको ये लाइफ में एक ही बार करवाना है, एक दो बार ही करवाना पड़ता है, ज्यादा बार नहीं करवाना पड़ता। चार्जेस है नौ सौ निन्यानवे। आप व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, जाके कॉन्टेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप पे।
जो नंबर है उसके ऊपर हाई लिख के भेजिएगा, अपनी रिक्वायरमेंट भेज दीजिएगा, मैं आपको जो भी इंफॉर्मेशन है आपको दे दूंगा, प्रोवाइड करा दूंगा और आपको करके दे दूंगा। डिस्क्रिप्शन को एक बार फॉलो कर लीजिएगा और जितने भी भाई मेरे ऐसे हैं जो कि इंटरेस्टेड हैं वही कॉन्टैक्ट करें, कोई भी ऐसा भाई कॉन्टैक्ट ना करे जो सिर्फ और सिर्फ टाइम वेस्ट करना चाहता, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। देखिए एग्जिट लोड है इसका एक परसेंट, एग्जिट लोड इसका एक परसेंट है। एक साल से पहले पैसा निकालेंगे तो एक परसेंट एग्जिट लोड होने वाला है, एक परसेंट एक साल के बाद जीरो परसेंट रहेगा। और इसका जो ए यू एम आ चुका है वो टोटल है सात हजार सात सौ तिरानवे करोड़, करीबन अठहत्तर सौ करोड़ के आसपास है। और अगर आप लमसम करना चाहते हैं तो मिनिमम पाँच हजार है और एस I P करना चाहते हैं इसमें तो मिनिमम पाँच सौ रुपये। अब बात करते हैं किन लोगों को इनके अंदर इन्वेस्ट करना है, किन लोगों को इन्वेस्ट नहीं करना है और अभी जो गिरावट है इस दौर में आपको क्या करना है। देखिए सबसे पहली बात, जो भाई ऑलरेडी इन्वेस्ट करके बैठे हैं बिल्कुल इन्वेस्ट करके रखें। अगर और खरीदारी करना चाहते हैं तो बिल्कुल कर सकते हैं। एस I P चालू करनी चाहते हैं एस I P चालू करें, टेंशन फ्री हो। रिटर्न्स कितने मिलने वाले हैं, इसके जो रिटर्न्स रहेंगे वो करीबन रहेंगे सत्रह से लेकर अट्ठारह परसेंट के आस। मैं आपको बिल्कुल क्लियर बता रहा हूँ, सत्रह से अट्ठारह परसेंट से ज्यादा रिटर्न्स, अट्ठारह परसेंट से ज्यादा रिटर्न्स आपको किसी भी हाल में नहीं मिलेंगे लॉन्ग टर्म। दूसरी बात, एक ये सम, ये आप समझ के चलिए, एक थीम बेस्ड फंड भले ही है ये, एक लेकिन मल्टी कैप टाइप का फंड है, ये मल्टी कैप टाइप का बहुत सारी कंपनीज है। अगर मैं बात करूं कितनी कंपनीज है इसके अंदर, तो मैं आपको बता देता हूं इसके अंदर टोटल जो कंपनीज है इसके पोर्टफोलियो में वो है दोस्तों, आप एक सेकंड मुझे समय दीजिए, टोटल छत्तीस स्टॉक्स हैं फंड मैनेजर ने रखे हुए हैं, तो अच्छे खासे स्टॉक्स हैं। और, और सबसे बड़ी बात यह है मैक्सिमम पैसा जो है पचास परसेंट से ज्यादा पैसा इसका लार्ज कैप में है, तो फंड भी सुरक्षित। और बाकी सैंतीस परसेंट पैसा आपका मिड कैप में है, दस ग्यारह परसेंट आपका जो है स्मॉल कैप। तो पचास पचास परसेंट मान लीजिए, पचास परसेंट अभी जो पोर्टफोलियो है इसका वो लार्ज कैप है और पचास परसेंट आपका मिड कैप और स्मॉल कैप है। रिटर्न्स भी अच्छे रहेंगे, सुरक्षा भी पूरी रहेगी। तो इस तरीके से आप पूरा मैनेज कर सकते हैं। फंड में कोई टेंशन नहीं है, घबराने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी। सबसे बड़ी बात यह है अभी घबराना नहीं है, निकालना नहीं है पैसा, जुड़े रहना है। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो जरूर बताइएगा। कोई भी क्वेश्चन हो कमेंट बॉक्स ओपन है आपके लिए। चैनल को सब्सक्राइब करने बिना बिल्कुल मत जाइएगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। और साथ में जो अपना पोर्टफोलियो वगैरह बनवाना चाहते हैं, कोई कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं, कोई टैक्सेस के बारे में इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ पेड, आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में। जय हिंद दोस्तों।